मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल शाम को आदेश जारी करवाया कि मंत्री का जो आप्त सचिव होता है उसका सरकार में कोई दखल अंदाजी नहीं रहेगा, मतलब कि सरकार के कामकाज में उसकी कोई हैसियत नहीं रहेगी। और कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार ने जब यह करवाया है तो इसका सीधा मतलब कि तेजस्वी यादव को उन्होंने एक प्रकार से आईना दिखा दिया। अब आप समझिए क्यों। शिक्षा विभाग तेजस्वी यादव की पार्टी आरजेडी के पास है। आप्त सचिव और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव का विवाद वहीं से शुरू हुआ। शिक्षा विभाग के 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 पाठक अपर मुख्य सचिव नीतीश कुमार के आदमी कहे जाते हैं। अब आप्त सचिव मतलब कि जो पीए हैं शिक्षा मंत्री के, कृष्ण नंदन यादव उनका नाम है, वो यादव जी शिक्षा मंत्री के अपने आदमी हैं। अब दोनों के बीच टकराव होती है और उसके बाद नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को आईना दिखाते हुए, उनको हैसियत दिखाते हुए कहते हैं कि बस आप्त सचिव और पीए जो होता है वो पत्राचार सरकारी काम में नहीं कर सकता। आगे आपको पूरी कहानी बताएंगे कि कैसे नीतीश कुमार ने शिकंजा कस दिया। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि मंत्री का आप्त सचिव मतलब कि जो पीए होता है वो मंत्रियों के अपने क्षेत्र का होता है और इस आधार पर जो पीए होता है उसकी दखल अंदाजी बड़ी बढ़ जाती है सरकारी कामों में। लेकिन अब आमिर सुबहानी जो मुख्यमंत्री के मुख्य सचिव हैं वो पत्र जारी करके क्या कहते हैं, आदेश देते हैं कि सरकारी पत्राचारियों में आप्त सचिव का कोई रोल नहीं होगा, वो पत्राचार नहीं कर सकते। एक और बात कही गई है कि सरकारी कामकाज में आदेश नहीं दे सकते, वो सरकारी कर्मचारी को दिशा निर्देश नहीं दे सकते। अब इसका मतलब कि ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर कुछ नहीं कर सकते। और इन तमाम चीजों का सीधा सा मतलब कि जो मंत्रियों के बाहरी सचिव होंगे, मतलब कि आप्त सचिव जिसको हम लोग पीए कहते हैं, पीए पीए, उस पीए की औकात या हैसियत अब सिर्फ मंत्री के निजी कामों तक सीमित रह जाएगा। अब ऐसा क्यों हुआ? तो कहा गया कि शिक्षा मंत्री में जो एक शिक्षा विभाग के अंदर जो मंत्री और अपर मुख्य सचिव के के पाठक के बीच टकराव हुआ, उस टकराव के बाद नीतीश कुमार ने सबको अपने कंट्रोल में करने के लिए यह फैसला लिया। एक और बात की चर्चा चल रही है कि भले ही विभाग तेजस्वी के पास हो या उनके शिक्षा मंत्री के पास हो, लेकिन जो उस विभागों के सचिव हैं वो सचिव नीतीश कुमार के हैं। और इस आधार पर कहा गया कि नीतीश कुमार ने सब कुछ अपने कंट्रोल में कर लिया, मतलब कि तेजस्वी यादव को आप कहिए कि वो मंदिर के घंटा हो गए हैं। नीतीश कुमार को जब मन करता है तब बजाते हैं, वो कुछ कर भी नहीं पाते, तो इसमें कोई बुराई नहीं होगी।
एक महत्वपूर्ण बात यह है कि तेजस्वी यादव के चलते सरकार चल रही है, मतलब कि वो सबसे बड़े पार्टी के नेता हैं, सबसे ज्यादा विधायक उनके पास है, लेकिन तेजस्वी यादव को नीतीश कुमार अपने इशारे पर नचा रहे हैं। अब सरकार में अगर हैसियत की बात करेंगे, सबसे बड़ी पार्टी के नेता होने के नाते, तो नीतीश कुमार के आगे तेजस्वी यादव की हैसियत एकदम शून्य है, क्योंकि नीतीश कुमार चाहते हैं वही काम तेजस्वी के विभाग में भी होता है, आरजेडी कोटे के विभाग में भी होता है। और इसका सीधा मतलब कि अब नीतीश कुमार ने शिकंजा और टाइट कर दिया है और ज्यादा शिकंजा कस दिया है। अब आगे देखिए कि जब पीए पर, आप्त सचिव पर मंत्रियों को लेकर यह आदेश जारी हो चुका है तो क्या कुछ होता है? क्या वाकई में तेजस्वी इतनी हिम्मत दिखाएंगे कि नीतीश कुमार के सामने जाकर कुछ बोलें, इस पर सवाल उठाएं? आगे जो भी नई जानकारी, जो भी नया अपडेट निकलकर और सामने आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।